हेलो स्टूडेंट्स, class 12 के मैथ्स के थर्टीन्थ चैप्टर में आपका स्वागत है, जिसका नाम है probability. आज के वीडियो में हम लोग probability का NCERT का सेकंड एक्सरसाइज सॉल्व करेंगे। इस एक्सरसाइज के पहले मैंने फर्स्ट एक्सरसाइज के ऊपर ऑलरेडी वीडियो बना दिया है। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो पहले आप उसे देख के आइए, तभी आपको आज का वीडियो समझ में भी आएगा। ठीक है, तो चलिए फिर एक्सरसाइज को सॉल्व करना शुरू करते हैं। तो देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन है, if P of A equals to this, P of B equals to this, find P A intersection B if A and B are independent events. Question बोल रहा है कि ए और बी क्या है, इंडिपेंडेंट है। तो जब दो इवेंट्स इंडिपेंडेंट होते हैं उस केस में पी ए इंटरसेक्शन बी का फॉर्मूला होता है probability of A intersection B equal हो जाता है probability of A probability of B के। मैं आपको पहले ही बता दे रहा हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है इंडिपेंडेंट इवेंट्स। जब दो इवेंट इंडिपेंडेंट होते हैं तो दोनों के बीच के इंटरसेक्शन का probability दोनों के probability के प्रोडक्ट के इक्वल होता है। मतलब अगर आपको probability ए इंटरसेक्शन बी की निकालनी है तो आप probability ऑफ ए निकालिए, probability ऑफ बी निकालिए, दोनों को मल्टीप्लाई कर दीजिए, आपका probability ए इंटरसेक्शन बी का आ जाएगा। लेकिन ये तभी होल्ड करता है जब ए और बी क्या हो, इंडिपेंडेंट हो। इंडिपेंडेंट नहीं होंगे तो ये फॉर्मूला गलत हो जाएगा। ठीक है, तो हमें तो क्वेश्चन में थ्री बाई फाइव दिया है probability ऑफ ए, तो हम लोग क्या करेंगे, probability ऑफ ए की जगह थ्री बाई फाइव रख देंगे, multiply by probability of B भी दिया है वन बाई फाइव, तो probability ऑफ बी की जगह वन बाई फाइव रख देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा थ्री बाई ट्वेंटी फाइव। यही हमारा आंसर है। अब देखिए सेकंड क्वेश्चन है, two cards are drawn at random and without replacement from a pack of 52 playing card, find the probability that both the cards are black. तो ये तो बहुत ही ईजी है, कह रहा है आपको बावन कार्ड में से यानी 52 कार्ड में से दो कार्ड निकालने हैं। ठीक है, तो मैं आपसे ये पूछ रहा हूँ कितने तरीके से आप दो कार्ड निकाल सकते हैं। Total number of ways, total number of ways, total number of ways to pick two cards, to pick two cards. अब देखिए यहाँ पे आपको कॉम्बिनेशन आना चाहिए। कॉम्बिनेशन अगर आपको नहीं पता होगा तो अब फिर आप ये नहीं बता पाएंगे कि कितने तरीके से हम लोग दो कार्ड पिक कर सकते हैं 52 पैक ऑफ कार्ड में। तो इसका तरीका होता है, टोटल बावन कार्ड हैं तो 52 सी, और हमें कितने कार्ड पिक करने हैं तो दो कार्ड पिक करने हैं। ठीक है, ये तरीका होता है। बावन कार्ड हैं उनमें से हमें चूज़ करना है दो कार्ड को, 52 सी टू। जहाँ चूज़ करने का यानी पिक करने का कॉन्सेप्ट आता है वहाँ पे कॉम्बिनेशन यूज़ होता है, और जहाँ अरेंजमेंट का कॉन्सेप्ट आता है वहाँ पे परम्यूटेशन यूज़ होता है। ये सब आपको पता ही होगा।
क्वेश्चन में बोला है कि आपको जो दो कार्ड निकालना है वो एक्चुअली ब्लैक कार्ड होने चाहिए, इसीलिए आपको उस चीज़ की probability निकालनी है। ठीक है, तो मैं ये पूछ सकता हूँ आपसे, total number of ways, total number of ways to pick, to pick two black cards, two black cards. ठीक है, दो ब्लैक कार्ड करने के मतलब चूज करने के कितने तरीके हैं? तो टोटल ब्लैक कार्ड्स 26 होते हैं, उन 26 में से मुझे दो चूज करने हैं। ठीक है, तो अब probability का फॉर्मूला क्या होता है कि टोटल बाई फेवरेबल, मतलब फेवरेबल आउटकम क्या है, डिवाइडेड बाई टोटल आउटकम। ठीक है, टोटल आउटकम, तो probability इक्वल हो जाएगी, फेवरेबल हमारा क्या है, फेवरेबल मतलब ब्लैक कार्ड वाला फेवरेबल होता है, तो ये ट्वेंटी सिक्स सी टू क्या हो जाएगा, ट्वेंटी सिक्स सी टू हमारा फेवरेबल हो जाएगा, टोटल हमारा फिफ्टी टू सी टू है। ठीक है, ट्वेंटी सिक्स सी टू और फिफ्टी टू सी टू। उम्मीद करता हूँ आपको ये ट्वेंटी सिक्स सी टू और फिफ्टी टू सी टू कैलकुलेट करना आता होगा। इसे कैलकुलेट कर लीजिएगा, आपका आंसर आ जाएगा twenty five by one hundred two. अगर आपको नहीं कैलकुलेट आएगा करने इसे, इसे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं बगल में सोल्यूशन दिया हुआ है, कैसे मैंने ट्वेंटी सिक्स सी टू की वैल्यू निकाली है, कैसे मैंने फिफ्टी टू सी टू की वैल्यू निकाली है। आप ये वैल्यू रखिएगा, ये वाली वैल्यू रखिएगा और डिवाइड कर लीजिएगा, आपका आंसर इतना आ जाएगा। ठीक है, थर्ड क्वेश्चन देखिए, कह रहा है a box of oranges is inspected by examining three randomly selected oranges drawn without replacement. If all the three oranges are good, the box is approved for sale, otherwise it is rejected. Find the probability that a box containing 15 oranges out of which 12 are good, 3 are bad will be approved for sale. Question में कह रहा है आपके पास एक, अ, बॉक्स है, बॉक्स में टोटल बारह सॉरी पंद्रह ऑरेंजेस हैं। ठीक है, बॉक्स में कितने ऑरेंजेस हैं, बॉक्स मान लीजिए ये रहा, इस बॉक्स में टोटल 15 ऑरेंजेस हैं, जिसमें से ऑब्वियस सी बात है 12 गुड वन है और 3 बैड वन है। ठीक है, क्वेश्चन में बोल रहा है इन बॉक्सेस में से आपको 3 ऑरेंजेस पिक करने हैं बिना रिप्लेस किए। क्वेश्चन बोल रहा है कि अगर तीनों के तीनों गुड रहे तो बॉक्स को जो है वो अप्रूव कर दिया जाएगा सेल के लिए, अदरवाइज नहीं किया जाएगा, रिजेक्ट कर दिया जाएगा। और हमें probability भी यही निकालनी है कि कब अप्रूव होगा। तो अप्रूव कब होगा, जब तीनों के तीनों ऑरेंजेस जो होंगे वो गुड वन होंगे। ठीक है, तो मैं आपसे ये पूछ रहा हूँ total number of ways, total number of ways, total number of ways to pick, to pick three oranges, तीन ऑरेंजेस अगर आपको पिक करने हैं इस बॉक्स से तो कितने तरीके से आप पिक कर सकते हैं? तो टोटल पंद्रह ऑरेंजेस हैं जिसमें से आपको चूज करने हैं तीन ऑरेंजेस, ठीक है, तो फिफ्टीन सी थ्री वैल्यू हो जाएगी। उसी प्रकार आपको probability जो है वो गुड वन की निकालनी है कि मतलब जब आप इस बॉक्स में से तीनों के तीनों ऑरेंजेस गुड निकाल लेंगे तभी जो बॉक्स होगा वो अप्रूव होगा सेल के लिए, ठीक है। तो हमें probability तो यही उसी की निकालनी है ना कि कब अप्रूव होगा, मतलब तीनों के तीनों ऑरेंजेस क्या आने चाहिए, गुड वन आने चाहिए। तो मैं आपसे ये पूछ रहा हूँ total number of ways, total number of ways to pick, to pick all three, all three good oranges, all three good oranges कितने तरीके हैं भाई? टोटल गुड ऑरेंजेस तो बारह हैं, गुड ऑरेंजेस तो सिर्फ और सिर्फ बारह हैं, तो ये जाएगा ट्वेल्व चूज थ्री, बारह में से तीन चूज कर लेंगे। अब देखिए आपके लिए मैंने ट्वेल्व सी थ्री की वैल्यू यहाँ पे लिखी है, फिफ्टीन सी थ्री की वैल्यू यहाँ पे लिखी है। हालांकि ये सब आपको खुद से ही कैलकुलेट करना आना चाहिए, सब आपने इलेवेंथ में सीखा होगा, ठीक है। तो हमें probability निकालनी है गुड वन की, तो हम लोग लिखेंगे favourable by total, favourable by, favourable by total, ठीक है। तो फेवरेबल कितने हैं, कितने फेवरेबल हैं बताइए, ट्वेल्व सी थ्री, ठीक है, twelve C three divided by total कितने हैं, फिफ्टीन सी थ्री, दोनों की वैल्यू रख देंगे। ट्वेल्व सी थ्री की वैल्यू क्या आई थी, four into five into eleven, और फिफ्टीन सी थ्री की value five into seven into thirteen, five से फाइव कट जाएगा, ये forty four by thirteen seven ज़ा नाइन्टी वन, यही हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। फोर्थ क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, a fair coin and a unbiased die are tossed, मतलब एक कॉइन को टॉस किया जा रहा है और एक डाइस को टॉस किया जा रहा है। Let A be the event, head appears on the coin, ठीक है। ए मतलब क्या है, ए मतलब क्या है, हेड आना चाहिए, ठीक है, हेड ऑन कॉइन, ठीक। और बी मतलब क्या है, बी मतलब थ्री आना चाहिए डाइस के ऊपर, बी मतलब क्या, थ्री आना चाहिए डाइस के ऊपर, थ्री डाइस कम्स, ठीक है। थ्री डाइस कम्स लिखना गलत होगा, आप लिखिए थ्री अपीयर्स, ठीक है, three appears on dice, on dice. तो आपको पता ये करना है कि क्या ए और बी इंडिपेंडेंट हैं, तो इंडिपेंडेंट मतलब probability of A intersection B, probability of A probability of B के इक्वल आ गया, तो हम लोग दोनों को इंडिपेंडेंट इवेंट्स कहते हैं, ठीक है। तो पहले ए इंटरसेक्शन बी तो निकालना पड़ेगा ना हमें, तो मुझे एक बात बताइए, जब आप एक कॉइन और एक डाइस को फेंकेंगे तो क्या क्या आ सकता है? ठीक है, तो कॉइन पे तो हेड या तो टेल आएगा, लेकिन डाइस पे one two three four five six आ सकते हैं। तो sample space क्या बनेगा? H one, H two, H three, H four, H five, H six, है ना, T one, T two, T three, T four, T five, T six. ठीक है, तो ये क्या होंगे? sample space होंगे। जब भी हम लोग कोई probability निकालते हैं तो sample space बनाने आ जाना चाहिए। मतलब जब आप एक कॉइन और एक डाइस को टॉस करेंगे एक साथ, तो या तो हेड और वन आएगा, हेड या तो टू आएगा, हेड या तो थ्री आएगा, हेड या तो फोर आएगा। इस तरह से टोटल बारह आउटकम्स आएंगे। ठीक है, हमें निकालना है A intersection B. A intersection B मतलब क्या होगा? ए मतलब हेड आना चाहिए, बी मतलब थ्री आना चाहिए। ठीक है, तो ए इंटरसेक्शन मतलब head and three comes, head and three comes मतलब हेड भी आना चाहिए और थ्री भी आना चाहिए। ठीक है, तो अगर मैं इस sample space में देखूं तो एक ही ऐसा एलिमेंट है जिसमें हेड और थ्री आ रहा है, वो है एच थ्री। ठीक, तो ऐसा मैं कह सकता हूँ क्या कि ए इंटरसेक्शन बी के अंदर सिर्फ और सिर्फ एक ही एलिमेंट होगा, वो होगा एच थ्री। तो मैं अगर आपसे probability पूछूं ए इंटरसेक्शन बी की, तो आप मुझे क्या बताएंगे? ये sample space में टोटल बारह आउटकम्स हैं, तो नीचे तो ट्वेल्व आ जाएगा, टोटल ट्वेल्व है। फेवरेबल कितने हैं? सिर्फ और सिर्फ एक। ठीक है, तो ऊपर वन आ जाएगा। मैं अगर आपसे ये पूछूं कि हेड आने के क्या चांसेस होते हैं, तो वो होता है वन बाई टू हाफ। और थ्री आने के क्या चांसेस होते हैं? थ्री आने के चांसेस क्या होते हैं? वन बाई सिक्स ना, क्योंकि जब आप डाइस को फेंकते हैं तो टोटल छः आउटकम होते हैं, जिसमें थ्री एक ही बार होता है, इसलिए ऊपर वन। उसी तरह हेड ऑन कॉइन, ये सब तो निकालने आता होगा। ठीक है, मैंने बेसिकली ए की probability यहाँ पे लिखी है और बी की probability यहाँ पे है। ठीक है, अब देखते हैं, इसके जगह मैं रख दूंगा वन बाई ट्वेल्व, क्योंकि हम लोगों ने ऑलरेडी निकाल लिया है। ए इंटरसेक्शन बी की probability जो है वन बाई ट्वेल्व है, तो इसकी जगह मैंने वन बाई ट्वेल्व रख दिया। ए की probability वन बाई टू है, बी की probability वन बाई सिक्स है, दोनों की वैल्यू पुट कर देंगे, देखते हैं इक्वल आता है कि नहीं। One by two into one by six, देखिए क्लियरली इक्वल आ रहा है, वन बाई ट्वेल्व इधर भी है, उधर भी वन बाई ट्वेल्व आएगा, तो इसका मतलब A and B are independent. Equal आ गया इसका मतलब इंडिपेंडेंट है, और क्या इक्वल नहीं आता इसका मतलब इंडिपेंडेंट नहीं है, है ना। था ना इजी क्वेश्चन। देखिए ये बनाने आना चाहिए आपको। फिफ्थ क्वेश्चन है, a die marked one two three in red, four five six in green is toss. मतलब एक डाइस के तीन फेसेस पर रेड कलर से वन टू थ्री लिखा गया है, ग्रीन कलर से फोर फाइव सिक्स लिखा गया है, उसे फेंका जा रहा है, टॉस किया जा रहा है। A be the event, the number is even, B be the event, the number is red. ठीक है, बहुत ध्यान से सुनिएगा। वन को रेड में पेंट किया गया है, टू को रेड में पेंट किया गया है, थ्री को रेड में पेंट किया गया है, है ना, फोर को ग्रीन में पेंट किया गया है, फाइव को भी ग्रीन में पेंट किया गया है, सिक्स को भी ग्रीन में पेंट किया जा रहा है। कह रहा है ए मतलब, ए मतलब नंबर क्या होना चाहिए, नंबर इवन होना चाहिए। बी मतलब कह रहा है कि नंबर क्या होना चाहिए, रेड होना चाहिए। ठीक है, तो मैं अगर आपसे पूछूं probability ऑफ ए क्या हो जाएगा, देखिए टोटल छः आउटकम्स हैं, ठीक है, इवन आने के कितने चांसेस हैं, इवन आने के क्या चांसेस हैं मुझे बताइए, टू सिक्स फोर, तीन ही चांसेस है ना, ठीक है, तो यहाँ पे थ्री, तो probability ऑफ ए क्या हो जाएगा, हाफ हो जाएगा। उसी तरह मैं आपसे पूछूं probability मुझे बी का बताइए, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा कि रेड आने के चांसेस क्या हैं, टोटल तो छः हैं, रेड कितनी बार है उसमें से तीन बार है, ठीक है, तो ऊपर थ्री आ जाएगा, इसको सॉल्व करेंगे तो वन बाई टू आ जाएगा। अब क्योंकि मुझे चेक ये करना है कि दोनों इवेंट्स इंडिपेंडेंट है कि नहीं, तो उसके लिए मुझे probability of A intersection B निकालना पड़ेगा, लेकिन उसके लिए मुझे पहले ए इंटरसेक्शन बी भी तो निकालना पड़ेगा। तो ए इंटरसेक्शन बी निकालेंगे। ए इंटरसेक्शन बी मतलब कि नंबर इवन भी होना चाहिए, रेड भी होना चाहिए, क्योंकि ए और बी दोनों का कंडीशन आ जाएगा ए इंटरसेक्शन बी के अंदर। तो ए इंटरसेक्शन बी मतलब number is even and red, तो नंबर जो है वो इवन भी होना चाहिए, रेड भी होना चाहिए। तो एक ही केस में रेड होगा और इवन भी होगा, वो है टू और आर, है ना। एक ही नंबर जो है वो क्या है, इवन और रेड दोनों है, वो है टू। तो मैं अगर आपसे पूछूं ए इंटरसेक्शन बी की probability क्या होगी, तो इसका आंसर आपका होना चाहिए वन बाई सिक्स, है ना, क्योंकि टोटल संख्या फेवरेबल में वन है, यहाँ पे सिर्फ एक ही नंबर है ना, तो यहाँ पे ऊपर वन आया और नीचे टोटल आ जाएगा सिक्स, क्योंकि one two three four five six total छः नंबर्स हैं, ठीक है। तो चेक करना है कि ये दोनों इंडिपेंडेंट है कि नहीं, तो हम लोग उसके लिए चेक करते हैं कि ये फॉर्मूला होल्ड कर रहा है कि नहीं, ठीक है। ये फॉर्मूला अगर होल्ड कर गया तो हम लोग कहेंगे दोनों इवेंट्स इंडिपेंडेंट है, नहीं किया तो नहीं कहेंगे। तो ए इंटरसेक्शन बी की probability आई थी वन बाई सिक्स, ए की probability वन बाई टू आई थी, बी की भी probability वन बाई टू, इधर वन बाई फोर आ रहा है, इधर वन बाई सिक्स आ रहा है, दोनों ही अनइक्वल होते हैं, तो ऊपर भी अनइक्वल का साइन, ऊपर भी अनइक्वल का साइन, इसका मतलब A and B are not independent, है ना, सिंपल। सिक्स वाला क्वेश्चन देखिए तो हलवा है, ई की probability दी है, एफ की probability दी है और ई इंटरसेक्शन एफ की probability दी है। बोल रहा है कि ई और एफ इंडिपेंडेंट है कि नहीं है पता करिए। तो ये फॉर्मूला लगा के चेक कर लेंगे और क्या है, देखते हैं ये होल्ड कर रहा है कि नहीं, ठीक है।
यहाँ गलती से इंटरसेक्शन का साइन बन गया है, probability ऑफ एफ, ठीक है। तो ई इंटरसेक्शन बी एफ की probability में दी है वन बाई फाइव, ई की probability थ्री बाई फाइव है, एफ की probability थ्री बाई टेन है, तो इधर वन बाई फाइव आ रहा है, ऊपर नाइन बाई फिफ्टी आ जाएगा, दोनों अनइक्वल हैं, यहाँ पे भी अनइक्वल, यहाँ पे भी अनइक्वल, और इसका मतलब ये होगा E and F are not independent, not independent, ठीक है। तो ईजी है नहीं बताइए। अब देखिए सेवेंथ क्वेश्चन क्या है, हमें ए की probability गिवन है, ए यूनियन बी की probability गिवन है, आपसे बी की probability पूछ रहा है जिसकी पी गिवन है, मतलब पी के बारे में पूछ रहा है, कह रहा है पहला केस कि म्यूचुअली एक्सक्लूसिव होने चाहिए, ठीक है। तो पहले वाले में क्या है कि म्यूचुअली, म्यूचुअली क्या है, एक्सक्लूसिव इवेंट्स हैं, ठीक है। अब आपको म्यूचुअली एक्सक्लूसिव का मतलब नहीं पता होगा, मुझे पता है। तो दो इवेंट को हम लोग म्यूचुअली एक्सक्लूसिव तब कहते हैं जब ए यूनियन बी का probability, probability of A plus probability of B के इक्वल हो जाए, ठीक है। मतलब ए यूनियन बी का probability अगर ए और बी के probability के सम के इक्वल हो गया तब दोनों इवेंट्स को हम लोग म्यूचुअली एक्सक्लूसिव कहते हैं। तो मतलब आप ऐसा भी समझ सकते हैं कि अगर म्यूचुअली एक्सक्लूसिव बोला है इसका मतलब ये कंडीशन, ठीक। तो याद तो करना ही पड़ेगा इस फॉर्मूले को। ए यूनियन बी की probability हमें गिवन है थ्री बाई फाइव, ए की probability हमें गिवन है वन बाई टू और बी की probability पी गिवन है। इस वन बाई टू को इधर लेकर जाएंगे तो क्या जाएगा, three by five minus one by two equals to P. अब इस फ्रैक्शन को आप माइनस तो कर ही सकते हैं, माइनस कर लेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा वन बाई टेन, ठीक। सेकंड केस में क्या बोला है, इंडिपेंडेंट होने चाहिए, ठीक है। और इंडिपेंडेंट मतलब आप अच्छे से समझते हैं क्या होता है। इंडिपेंडेंट मतलब होता है कि पी ए इंटरसेक्शन बी ये इक्वल होगा P of A P of B के। तो मैं आपको पहले एक फॉर्मूला बताऊंगा, P of A union B ये इक्वल होता है P of A plus P of B minus P of A intersection B के। अब आप कहेंगे ये क्या, आपने तो ये वाला फॉर्मूला बताया था ए यूनियन बी का, आप लिख ये रहे हैं जिसमें ये भी आ रहा है। तो एक्चुअल फॉर्मूला यही होता है, लेकिन जब वो म्यूचुअली एक्सक्लूसिव बोलेगा तो ये चीज़ हट जाती है, ठीक है। ये सब आपने क्लास इलेवेंथ में सीखा होगा या फिर सीख के भूल गए होंगे, अब जो भी है वो तो आप ही जानते होंगे। ए यूनियन बी का जो probability है वो थ्री बाई फाइव गिवन है, तो हम लोग उसकी जगह थ्री बाई फाइव लिख देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं थ्री बाई फाइव लिख दे रहा हूँ। इक्वल्स टू ए का probability हमें वन बाई टू गिवन है, बी का probability पी गिवन है, माइनस, अब देखिएगा बहुत ध्यान से, पी ए इंटरसेक्शन बी मतलब Probability of A probability of B, क्यों, सही बात है कि नहीं बताइए। अरे हमने यहाँ पे लिखा तो है ए इंटरसेक्शन बी का probability ये होता है, तो इसकी जगह मैंने ये रख दिया, ठीक, वैल्यू रख देंगे और क्या, तो जाएगा three by five equals to one by two plus P minus A की probability वन बाई टू है, बी की probability पी है, तो ये अल्टीमेटली हो जाएगा three by five equals to one by two plus P minus P by two, ठीक है, ये इक्वल हो जाएगा three by five equals to half. जब इन दोनों को सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर आएगा P by two plus P by two. अब अब इतने बड़े तो हो गए हैं कि इस इक्वेशन को सॉल्व कर लें, है ना, इतने बड़े तो हो ही गए हैं, तो इसको सॉल्व कर लीजिएगा। यहाँ से पी की वैल्यू आएगी, मैं डायरेक्ट लिख दे रहा हूँ वन बाई फाइव, सॉल्व कर सकते हैं आप, ठीक है, बहुत ईजी है। मैं ये मान के चल रहा हूँ इस टाइप के इक्वेशन तो आपको सॉल्व करने आते ही होंगे, नहीं आते होंगे तो वैसे ही आप इलेवेंथ या ट्वेल्थ खराब ही कर दिए होंगे, ठीक है। एट्थ क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, let A and B be the independent events with A की probability this, बी की probability this, find A intersection B. तो बहुत ईजी है, कह दिया इंडिपेंडेंट है तो हमें पहले वाले केस में ऑब्वियस सी बात है ए इंटरसेक्शन बी निकालना है तो हम लोग ये यूज़ करेंगे probability of A probability of B. A की probability में पॉइंट थ्री गिवन है, बी की probability पॉइंट फोर गिवन है, मल्टीप्लाई कर देंगे पॉइंट वन टू आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट पूछ रहा है ए यूनियन बी की probability, तो ये कौन सी बड़ी बात है, ये भी आसानी से निकल जाएगा। ए यूनियन बी का probability का भी मैंने फॉर्मूला बताया है, इक्वल होता है probability of A plus probability of B minus probability of A intersection B, ठीक है। तो ए की probability गिवन है पॉइंट थ्री, बी की भी गिवन है पॉइंट फोर और ए इंटरसेक्शन बी की probability हम लोगों ने निकाली है जीरो पॉइंट वन टू, इसको सॉल्व कर लीजिएगा, आपका आंसर आ जाएगा जीरो पॉइंट फाइव एट, ठीक है। अब ये मत कहिएगा कि पॉइंट वाला प्लस माइनस करने नहीं आता है। थर्ड वाला देखिए क्या बोल रहा है, थर्ड वाले में बोल रहा है कि भैया पी ए बाई बी निकालना है। तो पिछले वीडियो में मैंने आपको पी ए बाई बी का फॉर्मूला बताया था। पी ए बाई बी का फॉर्मूला होता है probability of A intersection B divided by probability of B. तो ए इंटरसेक्शन बी का वैल्यू हम लोगों ने निकाल लिया था ज़ीरो पॉइंट वन टू, बी की probability हमें पॉइंट फोर गिवन है, इसे सॉल्व कर लीजिएगा, पॉइंट थ्री आंसर आ जाएगा। फोर्थ वाला क्या बोला है, probability of B by A. तो बी बाई ए का भी क्या फॉर्मूला होता है, probability of B intersection A divide by probability of A. तो ए इंटरसेक्शन बी या कहें बी इंटरसेक्शन ए एक ही बात होता है, तो उसकी probability हम लोगों ने निकाली है ज़ीरो पॉइंट वन टू। अब ए की probability ज़ीरो पॉइंट थ्री है, इसको डिवाइड कर देंगे ज़ीरो पॉइंट फोर आंसर आ जाएगा।
नाइन्थ क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, ए और बी दो इवेंट हैं सच दैट ए की probability ये है, बी की probability ये है, ए इंटरसेक्शन बी की probability ये है। आपको फाइंड करना है probability not A and not B का, ठीक। नॉट ए और नॉट बी का probability आपको फाइंड करना है। बहुत ध्यान से देखिएगा, हमें निकालना है नॉट ए नॉट बी का probability. तो बहुत ध्यान से देखिएगा, नॉट ए मतलब होता है ए बार, ठीक, एंड मतलब इंटरसेक्शन होता है, नॉट बी मतलब क्या होगा, बी बार होगा। तो हमें बेसिकली इसके जगह इसकी probability निकालनी है। और अगर आपने थोड़ा बहुत डी मॉर्गन लॉ पढ़ा है तो आप ये जानते होंगे कि ए यूनियन बी का बार ये इक्वल होता है A bar intersection B bar. आपने ये सेट थ्योरी में पढ़ा होगा। तो इसके जगह हम लोग क्या लिख पाएंगे फिर, इसके जगह लिख पाएंगे probability of A union B का बार, ठीक, क्योंकि ये चीज़ इसके इक्वल होती है। अब और एक फॉर्मूला देखिए, हम लोगों ने ये भी पढ़ा है कि probability ऑफ ए बार ये इक्वल होता है one minus probability of A, ठीक। तो हम लोग ऐसा कह सकते हैं ये इक्वल होगा one minus probability of A union B. मतलब अगर आपको बार हटाना है तो आपको इस तरह से लिखना पड़ेगा, ठीक है, वन माइनस करके। तो बस अब तो निकल ही जाएगा, one minus A union B की probability कैसे निकालते हैं, probability of A plus probability of B minus probability of A intersection B, ठीक, ऐसे निकालते हैं। तो जाएगा वन माइनस ए की probability वन बाई फोर है, बी की probability वन बाई टू है, माइनस ए इंटरसेक्शन बी की probability वन बाई एट है। इसको सॉल्व करेंगे, वन माइनस कितना जाएगा बताइए, six by eight minus one by eight, तो ये जाएगा five by eight, one minus five by eight, इसे सॉल्व कर लीजिएगा थ्री बाई एट आंसर आ जाएगा, ठीक है। अरे कहने का मतलब ये है कि अगर मैं ये लिख दे रहा हूँ तो इसके बाद तो आप डायरेक्ट यहाँ तक पहुँच ही सकते हैं, ठीक है। मैंने जल्दी जल्दी ये सब कैलकुलेट कर दिया है। तो कॉन्सेप्ट क्या था, नॉट ए मतलब ए बार, नॉट बी मतलब बी बार, एंड मतलब इंटरसेक्शन होता है, ठीक है। तो ये चीज़ जो होता है वो इसके इक्वल होता है according to De Morgan law, ठीक है। और ये जो बार अगर आपको हटाना है तो वन माइनस करके लिखना पड़ेगा, ठीक। और इसका फॉर्मूला तो मैंने बताया ही है, ठीक है। उसके बाद वैल्यू पुट करके सॉल्व करना था, और क्या। टेंथ क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, event A and B are such that A की probability दिस, बी की probability this and not A not B की probability वन बाई फोर है, ठीक है। तो फिर से इसके साथ लोचा है, देखिएगा हम लोग यहाँ पे लिख रहे हैं probability of नॉट ए मतलब, नॉट ए मतलब मैंने अभी आपको बताया है ए बार, ठीक है। और क्योंकि इस बार और गिवन है एंड नहीं, तो जब और होता है तो यूनियन आ जाता है, ठीक। और ये नॉट बी गिवन है तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, बी बार, ठीक। और मैं आपको बता दूं ये हमें गिवन है वन बाई फोर, ठीक। साथ में आपको मैं ये भी बताना चाहता हूँ कि जो probability है A bar union B bar, इसको हम लोग मॉडिफाई कर सकते हैं। देखिएगा कैसे, ए इंटरसेक्शन बी का होल बार ये इक्वल होता है A bar union B bar के। ये भी आपने सेट थ्योरी में पढ़ा होगा class eleventh. A intersection B का होल बार ये इक्वल होता है A union A bar union B bar के। तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग इसके जगह ये लिखेंगे। ऐसा लिखने का फ़ायदा देखिएगा क्या होगा, ये जाएगा one minus probability of A, sorry direct मैं लिख रहा हूँ, कई लोगों को डायरेक्ट समझ नहीं आएगा, मैं लिख रहा हूँ सीधे probability of A intersection B का बार, ठीक। तो अब अभी मैंने आपको बताया है कि probability अगर ए बार की आपको निकालनी है तो ये इक्वल हो जाता है one minus probability of A के, ठीक। ये जाएगा one minus probability of A intersection B, ठीक। और यहाँ पे आ जाएगा probability of A bar union B bar, okay. तो मुझे एक बात बताइए, अगर मैं इस चीज़ को इधर लेके आ जाऊँ, इस चीज़ को उधर लेके चल जाऊँ, देखिए क्या जाएगा, probability of A intersection B equals to one minus probability of A bar union B bar. One minus probability of A bar union B bar की वैल्यू हमको पता है वन बाई फोर, तो उसकी जगह वन बाई फोर रख देंगे, इसको सॉल्व करेंगे तो थ्री बाई फोर आंसर आ जाएगा। ये आंसर नहीं आया अभी, हमें ए इंटरसेक्शन बी के बारे में मालूम चला है अभी तक, और हमें पता करना है ए और बी इंडिपेंडेंट हैं कि नहीं है। तो अगर इंडिपेंडेंट होंगे तो ए इंटरसेक्शन बी का जो probability है वो इक्वल आ जाना चाहिए ए और बी के probability के प्रोडक्ट के। ए इंटरसेक्शन बी का probability हम लोगों ने निकाला है थ्री बाई फोर, ए की probability क्या है वन बाई टू, बी की probability है सेवन बाई ट्वेल्व। इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा सेवन बाई ट्वेंटी फोर, और इधर आ रहा है थ्री बाई फोर, दोनों आपस में इक्वल नहीं है, इसका मतलब यहाँ पे भी अनइक्वल का साइन, यहाँ पे भी अनइक्वल का साइन, इसका मतलब ए और बी क्या है, इंडिपेंडेंट नहीं है। इलेवेंथ क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, given two independent events A and B such that A की probability ये है, बी की probability ये है, आपको ए एंड बी की probability निकालनी है। तो अभी मैंने बताया है आपको ये सब कॉन्सेप्ट। probability ऑफ ए, यहाँ पे एंड बोला है, एंड मतलब इंटरसेक्शन होता है बी, ठीक। और क्योंकि दोनों इवेंट्स जो है इंडिपेंडेंट हैं तो इसका मतलब probability ऑफ ए और बी, ये कहें ए एंड बी यानी ए इंटरसेक्शन बी इक्वल हो जाएगा probability of A probability of B के प्रोडक्ट के। ए की probability पॉइंट थ्री है, बी की probability पॉइंट सिक्स है, दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे पॉइंट वन एट आ जाएगा, ठीक। अब हमें सेकंड में probability of A and not B का वैल्यू निकालना है, ठीक है। probability ऑफ सेकंड वाले में क्या निकालना है, probability ऑफ ए एंड मतलब क्या होता है इंटरसेक्शन, और नॉट बी मतलब बी का बार।
और मैं आपको यहाँ पे पते के लिए एक बात बता दूँ, अगर ए एंड बी इंडिपेंडेंट हैं, अगर ए और बी इंडिपेंडेंट हैं, तो इस केस में ए एंड बी डैश भी या कहें बी बार भी इंडिपेंडेंट होते हैं। ठीक है, ये नोट करके लिख लीजिएगा, ये आपके NCERT बुक में भी गिवन है। ठीक है, तो मैं अपनी तरफ से कुछ नहीं बता रहा हूँ। ए और बी अगर इंडिपेंडेंट हैं तो इसका मतलब ए और बी बार भी इंडिपेंडेंट होते हैं। तो ए और बी बार अगर इंडिपेंडेंट हैं तो इसका मतलब मैं लिख सकता हूँ इसको probability of A probability of B का बार। ठीक, तो अगर आपको probability ऑफ बी बार चाहिए तो ये इक्वल हो जाएगा one minus probability of B के, है ना, अभी मैंने बताया। तो one minus probability of B क्या है, ज़ीरो पॉइंट सिक्स आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट फोर माइनस करने के बाद। ए की probability पॉइंट थ्री है, बी बार की probability पॉइंट फोर अभी हम लोगों ने निकाला है, मल्टीप्लाई करेंगे ज़ीरो पॉइंट वन टू आंसर आ जाएगा। अब नोट कर लीजिए, मैं इसे मिटा दे रहा हूँ, दो पार्ट मैंने सॉल्व करा दिए हैं। ठीक है, दो पार्ट मैंने सॉल्व करा दिए हैं, तीसरा चौथा करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत ईजी है। थर्ड वाले में हम निकालना है probability ऑफ ए और बी, तो बहुत ईजी है थर्ड वाला। Probability ऑफ ए और मतलब यूनियन बी, इसका फॉर्मूला क्या आता है, probability of A plus probability of B minus probability of A intersection B. तो ए की probability पॉइंट थ्री है, बी की probability पॉइंट सिक्स है, ए इंटरसेक्शन बी की probability अभी आप लोगों ने निकाली होगी जिसको मैंने मिटा दिया है पॉइंट वन एट, इसको सॉल्व कर लेंगे, हमारा आंसर आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट सेवन टू। ठीक, फोर्थ वाला क्या निकालना है, probability ऑफ नाइदर ए बोला है, नाइदर ए इसका मतलब ए बार, ठीक, और नॉर बी बोला है, तो नाइदर ए नॉर बी का मतलब होता है, मैं यहाँ पे आपको लिख दे रहा हूँ, नाइदर ए नॉर बी मतलब होता है A bar intersection B bar. ठीक, तो ये हो जाएगा probability of A bar intersection B bar, और इसको हम लोग लिख सकते हैं क्या, इस चीज़ को अभी मैंने बताया नोट्स करके, probability of A union B का बार लिख सकते हैं। मैंने आपको बताया है कि ए यूनियन बी का जो बार होता है वो इक्वल होता है A bar intersection B bar के। ठीक, तो इसके जगह मैंने ये लिख दिया, और क्योंकि ये बार आ रहा है तो इस बार को मैं अगर हटाना चाहूँ तो कैसे हटाऊंगा, इसको लिखूंगा one minus probability of A union B. तो one minus A union B की probability क्या आई थी, ज़ीरो पॉइंट सेवन टू, सॉल्व करेंगे ज़ीरो पॉइंट टू एट हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, टू ईजी। ट्वेल्थ क्वेश्चन है, a die is tossed thrice, एक डाइस को तीन बार फेंका गया है। अब इस केस में आप sample space नहीं बना पाएंगे क्योंकि टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स कितने हो जाएंगे, टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स क्या हो जाएंगे बताइए, तीन बार फेंक रहे हैं, Total number of outcomes अगर इसको पता करना है तो अगर एक डाइस फेंकते हैं एक प्लेस होता है, तीन डाइस फेंकेंगे तो ऐसे तीन प्लेस होंगे। जब भी एक डाइस फेंकते हैं तो टोटल छः आउटकम पॉसिबल होते हैं। तो यहाँ पे छः नंबर रखे जा सकते हैं, यहाँ पे छः नंबर, यहाँ पे छः नंबर, ठीक। तो तीनों का मल्टीप्लाई कर दें तो हमें मिल जाएगा टू हंड्रेड सिक्सटीन। यही आ जाएगा total number of outcomes two hundred sixteen, bracket में लिख दे रहा हूँ सिक्स का क्यूब, ठीक, ताकि आप समझ सकें, या फिर मिटाई दे रहा हूँ। कैसे मैंने टोटल नंबर ऑफ आउटकम निकाला है, यहाँ पे छः चॉइस, यहाँ पे छः चॉइस, यहाँ पे छः चॉइस, तीनों को मल्टीप्लाई कर देंगे तो दो सौ सोलह आ जाएगा। कह रहा find the probability of getting an odd number at least one, कम से कम एक बार ऑड आना चाहिए तीनों प्लेसेस पर, कम से कम। तो आपको उसकी probability निकालनी है। तो मैं आपसे ये कह रहा हूँ, ये निकालिए ना, आप एक इवेंट बनाइए ई, ई मतलब no odd comes, no odd comes, odd आना ही नहीं चाहिए। अब आप कहेंगे ये क्या भैया, निकालना था कि एक बार कम से कम ऑड आना चाहिए, आप कह रहे हैं कि निकालिए एक भी बार ऑड नहीं आना चाहिए। दो मिनट थोड़ा सा पेशेंस रखिए, अभी आपको समझ आ जाएगा। हमें निकालना है इस समय, क्वेश्चन में कुछ और बोला है निकालने के लिए, हम लोग निकालेंगे कि ऑड आना ही नहीं चाहिए। और किस केस में ऑड नहीं आएगा, जब सब पे इवन आ जाए, है ना, जब सब पे क्या आ जाए, इवन आ जाए, मतलब इस वाले डाइस पे भी इवन आ जाए, इस वाले डाइस पे भी इवन आ जाए, इस वाले डाइस पे भी इवन आ जाए। टोटल इवन नंबर्स कितने हैं, तीन है ना, तो यहाँ पे भी तीन चॉइसेस हैं, यहाँ पे भी तीन चॉइसेस, यहाँ पे भी तीन चॉइसेस, तीनों का मल्टीप्लाई कर देंगे तो ट्वेंटी सेवन आ जाएगा। तो ऐसा मैं कह सकता हूँ क्या, ई की probability कहें total number of favourable outcomes, ये कितने जाएंगे, ट्वेंटी सेवन, ठीक है। मतलब ऐसे सत्ताईस बार आउटकम्स होंगे, या कहें ऐसे सत्ताईस आउटकम्स होंगे, ट्वेंटी सेवन आउटकम्स होंगे जिसमें एक भी बार ऑड नहीं आएगा, ठीक है। तो अगर मैं ई की probability निकालूं तो क्या जाएगा, twenty seven by two hundred sixteen. तो इसको सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, बता रहा हूँ क्यों। मैं अगर आपसे ये बोल रहा हूँ कि नो ऑड कम्स मतलब ई हो गया, तो ई बार मतलब क्या होगा, ई बार मतलब इसका उल्टा कि at least at least one odd comes, at least one odd comes, सही बात है कि नहीं। अगर ई मतलब ये है कि एक भी ऑड नहीं आना चाहिए, तो ई बार मतलब क्या हो जाएगा, कम से कम एक ऑड तो आना ही चाहिए, उससे ज़्यादा भी हो सकता है, उससे कम नहीं होना चाहिए, मतलब एक बार ऑड तो आना ही चाहिए, ई बार मतलब ये होगा, सही बात है। तो एक्चुअली में हमें ई बार की ही तो probability निकालनी थी, और ये इक्वल होता है one minus probability of E के, तो ये जाएगा वन माइनस ई की probability हम लोग निकाली है twenty seven by two hundred sixteen, तो ये जाएगा two hundred sixteen minus twenty seven by two hundred sixteen, minus करेंगे वन एट्टी नाइन आएगा divided by two hundred sixteen, इसको सॉल्व कर लीजिएगा, कट उठ के आ जाएगा सेवन बाई एट।
तो आपको समझ आया क्यों मैंने ई बनाया था ना कि ई बार, या फिर कहें क्यों मैंने इस चीज़ की probability निकाली थी, क्योंकि इस चीज़ की probability निकालना बहुत ईजी है। ठीक है, उम्मीद करता हूँ आपको समझ आएगा। ई मतलब नो ऑड कम्स, इसका मतलब ई बार मतलब कम से कम एक बार ऑड आना चाहिए। तो इससे फ़ायदा क्या हुआ ना कि हम लोगों को ये चीज़ सोचना बहुत आसान पड़ जाएगा। ठीक है, थर्टींथ क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है two balls are drawn at random with replacement from a box. इस बार रिप्लेसमेंट हो रहा है, ध्यान दीजिएगा। Containing ten and ten black और eight red balls, find the probability that both balls are red. ठीक है, बहुत ध्यान से समझिएगा। इस केस में आपके पास आएगा एक probability का फॉर्मूला जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। क्वेश्चन में बोला है दो बॉल निकाले जा रहे हैं random with replacement from a box containing ten black और एट रेड बॉल्स। ठीक, तो एक बॉक्स है यहाँ पे, यहाँ पे मैं एक बॉक्स बना दे रहा हूँ। ठीक है, इसमें टोटल, अ, दस ब्लैक हैं और आठ रेड हैं। ठीक है, तो हमें निकालना क्या है कि probability दोनों बॉल रेड आ जाएं, मतलब दो बॉल इसमें से निकालें और दोनों के दोनों रेड आ जाएं। ठीक है, यहाँ पे देखिएगा पहले केस के लिए मैं एक ए इवेंट बना रहा हूँ, इसको मैं कह रहा हूँ, अ, इसको मैं नाम दे रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा, first ball drawn is red. ठीक, और एक इवेंट बी बना रहा हूँ, इसको मैं लिख रहा हूँ second ball drawn is red. ठीक, मतलब आपने एक बॉल निकाला वो रेड आ गया, दूसरा बॉल निकाला वो भी रेड आ गया। ठीक है, ऐसे दो इवेंट हैं। तो एक्चुअली में देखा जाए तो आपको ए इंटरसेक्शन बी की probability निकालनी है, नहीं ए इंटरसेक्शन बी मतलब फर्स्ट बॉल भी रेड हो सेकंड बॉल भी रेड हो, सही बात है। तो हमें ए इंटरसेक्शन बी की ही तो probability निकालनी है, हमें ए इंटरसेक्शन बी की probability निकालनी है, जो कि दोनों इवेंट्स इंडिपेंडेंट हैं क्योंकि क्वेश्चन में बोला है विथ रिप्लेसमेंट। ठीक है, मतलब जब आप फर्स्ट बॉल निकाल लेंगे, जैसे ही आप रेड बॉल निकालेंगे तो सेवन रेड हो जाएंगे। क्वेश्चन में बोला है विथ रिप्लेसमेंट, वापस उसी बॉल को डाल भी देना है या कहें उसी तरह के बॉल को। ठीक है, तो जब आप अगला बॉल निकालने जाएंगे तो फर्स्ट वाले इवेंट से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा क्योंकि आपने बॉल वापस डाल दिया है। ठीक है, तो इंडिपेंडेंट इवेंट्स कॉन्सेप्चुअली देखा जाए तो इसका मतलब ये होता है कि अगर आप ए इवेंट की बात कर रहे हो, मतलब अगर ए इवेंट हो चुका हो तो बी पर कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए, बी इवेंट के होने पर कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। मान लीजिए ए इवेंट हो गया होता, मतलब आपने एक बॉल निकाल लिया रेड, तो यहाँ पे सेवन बॉल बचते, क्योंकि विद रिप्लेसमेंट बोल दिया है तो आप इस रेड बॉल को वापस डाल देंगे या फिर दूसरे किसी रेड बॉल को लाके यहाँ पे डाल देंगे, फिर से एट रेड बॉल्स आएंगे।
और फिर जब आप बी इवेंट परफॉर्म करेंगे, यानी वापस सेकंड बॉल निकालने जाएंगे, तो क्योंकि बॉल की संख्या वापस उतनी ही हो गई जितनी पहले थी, ठीक है, तो ए इवेंट के होने की जो कंडीशन है, या फिर कहें ए इवेंट जो कि हो चुका था वो इस बी वाले के ऊपर प्रभाव नहीं डाल पाएगा। क्या आपको मेरी बात समझ आ रही है? फिर से मैं बोल रहा हूँ, बहुत ध्यान से सुनिएगा। मान लीजिए आपने पहला बॉल निकाला, वो आया रेड, तो अब यहाँ पे सेवन रेड बॉल्स हो जाएंगे क्योंकि आपने एक बॉल निकाल लिया है। क्योंकि क्वेश्चन में बोल दिया है विद रिप्लेसमेंट, यानी जो आपने बॉल निकाला है उसको रिप्लेस भी करना है। तो आप क्या करेंगे, किसी दूसरे रेड बॉल को लाके यहाँ पे आप वापस क्या करेंगे, रख देंगे, तो वापस से टोटल एट रेड बॉल्स हो जाएंगे। तो जब आप सेकंड बॉल निकालने जाएंगे तो इससे घंटा फर्क नहीं पड़ने वाला है कि ए इवेंट हो चुका है कि नहीं हो चुका है, ठीक है। यहाँ पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा कि ए इवेंट हुआ है कि नहीं हुआ है, ठीक है। बहुत ध्यान से सुनिएगा। तो इसका मतलब ए और बी इंडिपेंडेंट नहीं है, बिल्कुल है, ठीक है। कई लोग डायरेक्ट भी याद कर सकते हैं कि अगर विद रिप्लेसमेंट दिया है तो इंडिपेंडेंट ही होगा, और दो इवेंट अगर इंडिपेंडेंट हैं तो ये इक्वल हो जाता है probability of A probability of B के, सही बात है। तो मैं अगर ए की probability निकाल लूँ, जो कि निकालना आसान है, ए की probability कैसे निकालेंगे, total red ball, total balls अट्ठारह हैं, उनमें से रेड बॉल आठ हैं, तो ए की probability आ गई। बी की probability निकालना है तो, तो बहुत आसान है, टोटल बॉल अठारह हैं, उनमें से ब्लैक कितने, सॉरी रेड कितने हैं, आठ हैं, सही बात है। ए की probability मतलब टोटल बॉल अठारह, उनमें से रेड बॉल एट, क्योंकि हमें रेड बॉल की probability निकालनी है। उसी तरह बी का भी वही आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पुट करेंगे, ए की probability eight by eighteen, B की probability एट बाई एटीन, तो ये टू फोर ज़ा टू नाइन ज़ा टू फोर ज़ा टू नाइन ज़ा, तो ये फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, नाइन नाइन ज़ा एट्टी वन, आंसर आ जाएगा। तो पहले का आंसर आ गया। अब अगर आपको दूसरे का आंसर निकालना है तो क्योंकि फर्स्ट बॉल ब्लैक होना चाहिए, सेकंड रेड होना चाहिए, तो अगर आपको सेकंड वाले का आंसर निकालना है, यहाँ पे मैं टू कर दे रहा हूँ, तो मैं बस क्या करूँगा ना, क्योंकि मुझे फर्स्ट बॉल ब्लैक निकालना है तो इस रेड की जगह ब्लैक कर दूंगा, ठीक है। बहुत ध्यान से सुनिएगा, ये मिटा दे रहा हूँ। और अभी भी इंडिपेंडेंट ही होंगे इवेंट्स, क्योंकि रिप्लेसमेंट बोल दिया है क्वेश्चन में, तो ए इवेंट अगर हो भी जाएगा तो बी के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। ध्यान से सुनिएगा। अब मैंने एक इवेंट बनाया है जिसमें फर्स्ट बॉल ब्लैक होना चाहिए, क्योंकि बोला है first ball black and second ball is red. Second ball red है, वो तो अभी भी जैसा था वैसे ही किया मैंने। तो एंड बोला है मतलब इस इवेंट और इस इवेंट की probability निकालनी है इंटरसेक्शन करा के, ए इंटरसेक्शन बी निकालना है। तो फिर से ए की probability क्या हो जाएगी, ब्लैक सॉरी टोटल बॉल अठारह है तो नीचे एटीन आएगा, उनमें से ब्लैक बॉल कितने हैं, दस हैं, इंटू अब बी की probability निकालनी है जो कि रेड बॉल की है, तो टोटल बॉल अठारह हैं जिनमें से रेड बॉल आठ हैं, तो ये टू फाइव ज़ा टू नाइन ज़ा टू फोर ज़ा टू नाइन ज़ा, ठीक, तो ये जाएगा twenty by eighty one answer. Note करिए, आगे बढ़िए। अब देखिए थर्ड वाला क्या कह रहा है, यहाँ पे मैं मिटा दे रहा हूँ, थर्ड कर दे रहा हूँ। थर्ड कह रहा है कि one of them is black and other is red, एक ब्लैक होना चाहिए एक रेड होना चाहिए। तो क्योंकि मैंने एक इवेंट बनाया है जिसमें फर्स्ट बॉल ब्लैक है और दूसरा इवेंट बनाया है जिसमें सेकंड बॉल रेड है, तो ऐसा एक केस और पॉसिबल हो सकता है कि अगर मैं फर्स्ट बॉल लूँ, फर्स्ट बॉल वही रेड हो जाए और सेकंड बॉल ब्लैक हो जाए, सेकंड बॉल इज ब्लैक. क्या आपको मेरी बात समझ आई? क्योंकि बोला कोई भी ब्लैक हो सकता है कोई भी रेड हो सकता है, मतलब एक ब्लैक एक रेड होना चाहिए, तो पहले ब्लैक फिर रेड, या तो पहले रेड फिर ब्लैक। इस केस में भी हम लोगों ने probability निकाली थी जो कि आई थी ट्वेंटी बाई एटी वन, ठीक है। इस केस में निकाल लेते हैं क्योंकि ये इंडिपेंडेंट इवेंट्स होंगे तो निकालना आसान है। Probability of A, probability of B, ठीक। ए की probability क्या होगी, रेड बॉल की निकालने की probability अभी आपने देखा था, आ, क्या होगी, एट बाई एटीन होगी, और ब्लैक बॉल यानी बी की probability तो इसका क्या होगा, टेन बाई एटीन होगा। टू फोर ज़ा टू नाइन ज़ा टू फाइव ज़ा टू नाइन ज़ा, फिर से ट्वेंटी बाई एटी वन आ जाएगा, ठीक है। क्योंकि ये केस अलग बन रहा है, ये केस अलग बन रहा है एक ही क्वेश्चन के लिए, तो दोनों को ऐड कर देते हैं। तो टोटल probability क्या हो जाएगी, twenty by eighty one plus twenty by eighty one, जोड़ देंगे तो क्या जाएगा, फोर्टी बाई एटी वन, ठीक है, है ना, इजी है। फोर्टीन्थ क्वेश्चन देखिएगा क्या कह रहा है, कह रहा है probability of solving specific problem independently by A and B are इतना एंड इतना, ठीक है। बहुत ध्यान से सुनिएगा, यहाँ पे मैं एक ए इवेंट बना रहा हूँ, ठीक है, problem solved by A, problem solved by A मतलब ए किसी प्रॉब्लम को सॉल्व कर दे रहा है। बी इवेंट बना रहा हूँ, या फिर इसे ई और एफ कर दीजिए, ई और एफ ताकि कंफ्यूजन ना हो। ई मतलब problem solve by A, B मतलब प्रॉब्लम सॉल्व बाई बी। मैंने यहाँ पे दो इवेंट बनाए हैं क्योंकि क्वेश्चन में बोला है probability of solving specific problem independently by A and B are इतना एंड इतना, मतलब ए जो है वो प्रॉब्लम को सॉल्व कर दे रहा है उसकी probability वन बाई टू है, बी जो है प्रॉब्लम को सॉल्व कर दे रहा है उसकी probability वन बाई थ्री है, इसीलिए मैंने दो इवेंट्स बना लिए। तो ऐसा मैं कह सकता हूँ मुझे गिवन है probability ऑफ ई जो कि है one by two, probability of F भी गिवन है जो कि है वन बाई थ्री।
क्वेश्चन बोल रहा है कि अगर प्रॉब्लम सॉल्व करना इंडिपेंडेंटली, मतलब दोनों इवेंट्स इंडिपेंडेंट हैं, find the probability that problem is solve. हमें ये पता करना है कि कब प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। दोनों मिलकर अगर किसी क्वेश्चन को सॉल्व करने जाएंगे तो क्या चांसेस हैं कि क्वेश्चन सॉल्व हो जाए, यही कह रहा है ना। तो बहुत ध्यान से सुनिएगा, प्रॉब्लम कब सॉल्व हो सकता है, जब या तो ए कर दे या फिर बी कर दे, है ना। कोई भी एक बंदा अगर प्रॉब्लम सॉल्व कर दे रहा है तो काम हो जाएगा। तो मैं ऐसा कह सकता हूँ क्या मुझे ई यूनियन एफ निकालना है, बताइए कैसे मैं कह रहा हूँ। ई मतलब ए के द्वारा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए, एफ मतलब बी के द्वारा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। तो दोनों में से कोई भी एक अगर प्रॉब्लम सॉल्व कर दे रहा है तो प्रॉब्लम तो सॉल्व हो जाएगा ना। तो वो दोनों में से कोई एक, मतलब या तो ई या तो एफ, तो यहाँ पे या यानी और का कॉन्सेप्ट आ रहा है, और का कॉन्सेप्ट में यूनियन लगता है, ठीक। तो ये आप जानते हैं ये इक्वल होता है probability of E plus probability of F minus probability of E intersection F, ठीक। तो probability ऑफ ई यहाँ पे लिख रहा हूँ प्लस probability ऑफ एफ लिख रहा हूँ, क्योंकि इंडिपेंडेंट इवेंट है तो ये probability of E probability of F के इक्वल हो जाएगा, ये वाली चीज़, ठीक है। ई की probability वन बाई टू है, एफ की probability वन बाई थ्री है, minus one by two into one by three, तो ये हो जाएगा five by six minus one by six, that is four by six, that is two by three, ठीक है। देख रहे हैं कितना आसानी से सॉल्व हो रहा है। पहला पार्ट सॉल्व हो गया, ये रहा पहला पार्ट। अब दूसरा करेंगे, दूसरा। अब देखिए सेकंड वाला बहुत इंपॉर्टेंट है, कह रहा है exactly one of them solve the problem, मतलब अब दोनों नहीं करने चाहिए, एक ही कोई सॉल्व करना चाहिए, दोनों से ना हो सॉल्व, ठीक। तो इसका मतलब क्या है, मैं probability निकालूं या तो ए प्रॉब्लम सॉल्व कर दे, बी ना करे, ठीक। यहाँ पे बी बार लिखना गलत होगा, एफ बार लिखना चाहिए, एफ बार। मतलब मैं probability निकाल रहा हूँ ई से हो जाए सॉल्व, एफ से ना हो। ई मतलब ए से सॉल्व हो जाए, बी से सॉल्व ना हो। एफ मतलब क्या, बी से सॉल्व ना हो, एफ बार लगा है। एफ मतलब था प्रॉब्लम सॉल्व बाय बी, तो एफ बार मतलब बी से ना सॉल्व हो पाए, ठीक है। या फिर मैं ये भी निकाल लूँ प्लस करके कि ई से ना सॉल्व हो लेकिन एफ से हो जाए, या फिर मैं ऐसे कहूँ ए से सॉल्व ना हो बी से हो जाए। इन दोनों ही केस में ये वाले कंडीशन फुलफिल हो जाएगी कि दोनों में से कोई एक ही प्रॉब्लम सॉल्व कर रहा है, दोनों नहीं कर रहे हैं। इस केस में ए कर रहा है, बी नहीं कर रहा है, इस केस में ए नहीं कर रहा है, बी कर रहा है, ठीक है।
तो बताइए ये वाली जो चीज़ है क्या इसके इक्वल हो जाएगी, probability of E probability of F bar plus probability, ये भी चीज़ जो है वो इसके इक्वल हो जाएगी probability of E bar probability of F, क्योंकि मुझे ये पता है ना कि E and F are independent. तो मैंने आपको बताया है कि ई और एफ इंडिपेंडेंट है, तो इसका मतलब ई बार और एफ भी इंडिपेंडेंट होंगे और ई एंड एफ बार भी क्या होंगे, इंडिपेंडेंट होंगे। ठीक, तो इसीलिए मैंने इसको ब्रेक करके ऐसे लिख दिया, इसको ब्रेक करके ऐसे लिख दिया, क्योंकि दो इवेंट इंडिपेंडेंट होते हैं तो काम आसान हो जाता है। तो अगर ई की probability वन बाई टू है तो ई बार की probability निकालने के लिए one minus probability of E कर देंगे, one minus one by two that is one by two. उसी तरह अगर probability ऑफ एफ बार निकालना है तो ये इक्वल हो जाएगा probab-, one minus probability of F, तो one minus probability of F क्या है, one by three that is two by three. ठीक, तो ई की probability हमें पता है वन बाई टू, एफ बार की probability हमें पता है टू बाई थ्री, अभी हम लोगों ने निकाला, प्लस ई बार की probability वन बाई टू है, एफ की probability वन बाई थ्री है। सॉल्व कर लेंगे two by six plus one by six that is three by six, three by six मतलब वन बाई टू। आगे आंसर। फिफ्टींथ क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, one card is drawn at random from a well shuffled deck of fifty two cards, in which of the following cases the events E and F are independent. Question में बोला है कि एक कार्ड निकाला जा रहा है बावन कार्ड में से, कौन से केस में इंडिपेंडेंट इवेंट होंगे। तो ई बोला है card drawn is spade, F बोला है card drawn is an ace. ठीक है, पहला वाला सॉल्व करते हैं, बहुत ईजी है। ई मतलब कार्ड ड्रॉन इज स्पेड। ठीक है, तो मुझे एक बात बताइए, ई इंटरसेक्शन ई मतलब अगर स्पेड है और एफ मतलब एस है, तो ई इंटरसेक्शन एफ मतलब क्या हो जाएगा, स्पेड भी होना चाहिए और एस भी होना चाहिए। ठीक, तो आपको पता होगा कार्ड सिस्टम में बावन कार्ड में क्या होते हैं, छब्बीस ब्लैक होते हैं, छब्बीस रेड होते हैं, ट्वेंटी सिक्स रेड होते हैं। ठीक, इन ट्वेंटी सिक्स में भी बंटवारा होता है स्पेड और स्पेड और क्लब में। ठीक, मैं इन ट्वेंटी सिक्स रेड के ऊपर चर्चा नहीं करूंगा क्योंकि क्वेश्चन में कहीं, अ, फर्स्ट वाले पार्ट में तो कहीं रेड का जिक्र नहीं है, तो उसके बारे में मैं बात नहीं करूंगा। ठीक है, हालांकि यहाँ पे भी इस तरह से दो डिवीज़न होता है, यहाँ पे, अ, एक डायमंड होता है और एक हार्ट होता है। ठीक, इन स्पेड में तेरह कार्ड्स होते हैं, एक एस होता है, ठीक है, रेड सॉरी ब्लैक कलर का स्पेड एस, फिर होता है किंग, क्वीन, जैक, फिर वन से लेके नाइन तक के नंबर्स। उसी तरह क्लब में भी एक एस होता है, किंग होता है, क्वीन होता है, जैक होता है, ठीक है, और फिर एक से लेके नौ तक के नंबर्स, और सेम प्रोसेस इन दोनों के लिए भी रिपीट करता है, ठीक है। मतलब यहाँ पे भी एक एस, यहाँ पे भी एक एस होगा, ठीक है। टोटल तेरह स्पेड होते हैं, तेरह क्लब होते हैं, तेरह डायमंड और तेरह heart, thirteen spade, thirteen club, thirteen diamond, thirteen heart. ये कार्ड का स्ट्रक्चर आपको पता होना चाहिए, नहीं पता है तो लिख लीजिए। तो मैं आपसे ये पूछ रहा हूँ, स्पेड निकालने की probability क्या होगी? टोटल कार्ड बावन है, स्पेड कितने हैं? थर्टीन है, ठीक, तो ये हो जाएगा वन बाई फोर। एस निकालने की probability क्या होगी? एस जिसे मैं एफ कह रहा हूँ, ठीक है, एस निकालने की probability, टोटल कार्ड बावन है, एस कितने हैं? एक एस यहाँ पे है, एक एस यहाँ पे है, एक एस यहाँ पे भी होगा, एक एस यहाँ पे भी होगा, चार एस होते हैं टोटल। तो ये फोर बाई फिफ्टी टू यानी one by thirteen. E intersection F मतलब स्पेड भी होना चाहिए, एस भी होना चाहिए। तो एक ऐसा ही एस है जो कि स्पेड है, वो है सिर्फ एक। फिर से सुनिएगा, स्पेड एंड एस मतलब स्पेड का एस होना चाहिए, तो ऐसा तो टोटल एक ही कार्ड है ना, तो इसका क्या हो जाएगा probability. Probability अगर मैं ई इंटरसेक्शन एफ की बोलूँ तो टोटल कार्ड बावन है, उनमें से एक ही कार्ड है ऐसा जो स्पेड भी है और एक एस भी है, वो है उसकी काउंटिंग है सिर्फ वन, ठीक है। यहाँ पे जो एस होगा वही ना सिर्फ स्पेड होगा, यहाँ वाला स्पेड तो क्लब हो जाएगा, यहाँ वाला स्पेड क्या हो जाएगा डायमंड, यहाँ वाला स्पेड हार्ट हो जाएगा। तो एक ही स्पेस है या कहें एक ही एस है जो कि स्पेड है, तो ई इंटरसेक्शन एफ की probability वन बाई टू। मुझे चेक करना दोनों इवेंट्स इंडिपेंडेंट है कि नहीं, तो मैं चेक करूँगा ई इंटरसेक्शन एफ की probability क्या ई और एफ की probability के इक्वल है, मल्टीप्लाई करके, तो इसकी probability one by fifty two आई थी, ई की probability वन बाई फोर आई थी, एफ की probability वन बाई थर्टीन, तो मल्टीप्लाई करेंगे वन बाई फिफ्टी टू आ रहा है, देखिए मतलब पहला वाला तो है भैया, पहला वाला इंडिपेंडेंट है, यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ, देखिए येलो कलर का हल्का सा लाइट में दिख रहा होगा, ठीक है, इंडिपेंडेंट है, मैंने लिख दिया यहाँ पे, ये वाला है, ठीक है। दूसरा क्या बोल रहा है, कार्ड ब्लैक होना चाहिए, कार्ड किंग होना चाहिए, ठीक। यहाँ पे मैं कर दे रहा हूँ ऐसे, ई मतलब ब्लैक, एफ मतलब किंग, ठीक। तो ई की probability क्या होगी, टोटल ब्लैक कार्ड्स ट्वेंटी सिक्स हैं फिफ्टी टू में, ठीक है, तो वन बाई टू हो जाएगा। किंग कितने हैं, एफ की probability, चार किंग होते हैं, एक किंग यहाँ पे होगा, एक किंग यहाँ पे होगा, एक डायमंड में होगा, एक हार्ट में होगा, चार किंग होते हैं। Four by fifty two that is one by thirteen, ठीक। तो मैं आपसे पूछ रहा हूँ ई इंटरसेक्शन एफ मतलब ब्लैक भी होना चाहिए प्लस किंग भी होना चाहिए, दोनों।
तो एक किंग यहाँ पे है जो कि ब्लैक है, एक किंग यहाँ पे है जो कि ब्लैक है, तो ऐसे टोटल दो ही केस हैं। तो ई इंटरसेक्शन एफ की probability क्या हो जाएगी, two by fifty two, that is one by twenty six, ठीक है। तो आप वेरीफाई कर सकते हैं, ठीक है, यहाँ पे फॉर्मूला कर लेना चाहिए यहाँ से। तो ई इंटरसेक्शन एफ की probability one by two twenty six आई है, ई की probability क्या थी वन बाई टू और एफ की probability वन बाई थर्टीन। इधर भी वन बाई ट्वेंटी सिक्स आ रहा है, उधर भी वन बाई ट्वेंटी सिक्स आ रहा है, इसका मतलब दोनों इवेंट्स इंडिपेंडेंट हैं। यहाँ पे मैंने लिख दिया इंडिपेंडेंट है। देखिए थर्ड वाले में क्या कह रहा है, कार्ड जो है वो या तो किंग हो या तो क्वीन हो, ठीक है, किंग या क्वीन। तो ऐसे टोटल एट कार्ड हैं, चार किंग होंगे, चार क्वीन होंगे, ठीक। तो इसकी probability क्या हो जाएगी, एट बाई फिफ्टी टू ना, जो कि मैं कहूँ तो टू बाई थर्टीन। फिर एफ के बारे में बोला है क्वीन होना चाहिए या तो जैक होना चाहिए, क्वीन और जैक। टोटल चार जैक हैं, चार क्वीन है, तो यहाँ पे भी eight by fifty two that is two by thirteen, ठीक है। क्वीन तो चार है ना, जैक कितने हैं वो भी चार हैं। देखिए एक जैक, दो जैक, यहाँ पे भी एक जैक होगा, यहाँ पे भी एक जैक होगा, चार जैक हो जाएंगे, चार क्वीन है, आठ आ जाएगा, नीचे fifty two, two by thirteen. E intersection F मतलब, ई इंटरसेक्शन एफ मतलब किंग और क्वीन एंड क्वीन और जैक, यही ना, किंग और क्वीन या तो क्वीन और जैक, किंग और क्वीन एंड क्वीन और जैक। तो ऐसा कोई किंग और क्वीन होगा जो क्वीन और जैक हो, ऐसे टोटल चार ही होंगे, ठीक है, क्योंकि इनके बीच में बस एक ही तो कॉमन है क्वीन वाला, तो टोटल किंग क्वीन चार है, ठीक है। तो ई इंटरसेक्शन एफ की probability क्या हो जाएगी, इंटरसेक्ट कराना रहता है ना, क्वीन इंटरसेक्ट कर रहा है तो टोटल चार ही क्वीन है, four by fifty two that is one by thirteen. देखते हैं वेरीफाई हो रहा है कि नहीं, मिटा दे रहा हूँ मैं। यहाँ पे वन बाई थर्टीन आएगा, ई की probability टू बाई थर्टीन थी, एफ की probability टू बाई थर्टीन, ये जाएगा one sixty nine by four by one sixty nine, इधर वन बाई थर्टीन इक्वल नहीं है तो ये नॉट इंडिपेंडेंट, ये वाला क्या है, नॉट इंडिपेंडेंट है, ठीक, ये वाला इंडिपेंडेंट नहीं है, ये वाले दोनों हैं, ठीक है, सॉल्व हो गया क्वेश्चन।
सिक्सटीन्थ वाला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, in a hostel sixty percent of the student read Hindi newspaper. ठीक है, तो यहाँ पे मैं एच इवेंट बना रहा हूँ। एच मतलब हिंदी पढ़ने वाले छात्र या हॉस्टल जो भी है, इसकी probability सिक्सटी परसेंट गिवन है, तो हम लोग लिखेंगे सिक्सटी बाई हंड्रेड। ठीक, परसेंटेज हटाते हैं तो हंड्रेड आ जाता है ना। चालीस परसेंट इंग्लिश न्यूज़पेपर पढ़ते हैं, तो यहाँ पे मैं नीचे लिखूंगा English, E, E for English. चालीस परसेंट मतलब चालीस बाई हंड्रेड, ठीक है, forty by hundred. Twenty percent दोनों पढ़ते हैं, दोनों मतलब एच इंटरसेक्शन ई, नहीं तो इसका ट्वेंटी परसेंट गिवन है, यानी ट्वेंटी बाई हंड्रेड। तीनों की probability गिवन है, हमें निकालना क्या है, find the probability that she reads neither Hindi nor English, ना तो हिंदी पढ़े ना ही इंग्लिश पढ़े। तो अभी मैंने आपको कुछ देर पहले बताया था नाइदर हिंदी नॉर इंग्लिश का मतलब, ठीक है, तो इसका मतलब क्या होगा बताइए, नाइदर हिंदी नॉर इंग्लिश, इसका मतलब एच इंटरसेक्शन ई का बार, ऐसे ये मैंने बताया था ना अभी, ना ही हिंदी ना ही इंग्लिश, तो इंटरसेक्शन आएगा। जब भी नाइदर नॉर आता है तो इंटरसेक्शन आता है, ठीक है। तो एच बार ई बार क्यों आ रहा है, क्योंकि नाइदर हिंदी बोल रहा है, ना ही हिंदी ना ही इंग्लिश। और मैंने बताया ये चीज़ किसके इक्वल होती है, ये चीज़ इक्वल होती है probability of, uh, H union E का बार, नहीं, जब ये दोनों पे बार लगाना रहता है तो इंटरसेक्शन से यूनियन में कन्वर्ट हो जाता है, अभी मैंने बताया, और ये इक्वल हो जाएगा one minus probability of H union E. मतलब अगर आपको ये पूरा बार हटाना है तो वन माइनस कर देंगे, ठीक, फिर से इजी हो गया, वन माइनस, मैं probability of H union E तो निकाल ही सकता हूँ ना, ये किसके इक्वल होगा, probability of H plus probability of E minus probability of H intersection E. तो एच की probability क्या है, इसको हम लोग ज़ीरो पॉइंट सिक्स कह सकते हैं, इसको ज़ीरो पॉइंट फोर कह सकते हैं, इसको ज़ीरो पॉइंट टू कह सकते हैं। तो zero point six plus zero point four minus zero point two, zero point eight आ जाएगा। तो वन माइनस ज़ीरो पॉइंट एट कर देंगे, क्योंकि इसकी probability क्या है, ज़ीरो पॉइंट एट, तो वन माइनस ज़ीरो पॉइंट एट क्या हो जाएगा, ज़ीरो पॉइंट टू हो जाएगा। ज़ीरो पॉइंट टू को वन बाई फाइव भी कहते हैं, नहीं, पहला वाला तो सॉल्व हो गया।
अब देखिए बी वाला क्या बोला है, if she reads Hindi newspaper find the probability that she reads English newspaper. तो इस केस में हमें क्या निकालना है आप मुझे बता सकते हैं? नहीं बता पाएंगे क्योंकि आपने पहला एक्सरसाइज देखा ही नहीं है जो मैंने बताया था। बोल रहा है, क्वेश्चन बता दिया है कि वो हिंदी न्यूज़पेपर पढ़ती है, यानी ये कंडीशन गिवन है, तो फिर आपको इंग्लिश न्यूज़पेपर पढ़ने की probability को निकालना है, यानी आपको निकालना है probability of English when she reads Hindi. ठीक है, ये वाला गिवन होता है, ये वाला निकालना रहता है। तो गिवन क्या है कि हिंदी पढ़ती है, तो मैंने इसलिए स्लैश के बाद एच वाला लिखा है। और इसका फॉर्मूला क्या होता है, probability of E intersection H divided by probability of H. E intersection H की probability क्या है पॉइंट टू, एच की probability क्या है पॉइंट सिक्स। इसको सॉल्व करेंगे वन बाई थ्री आंसर आ जाएगा। ठीक है, सी वाले में देखिए उल्टा पूछ रहा है कि अब इंग्लिश न्यूज़पेपर पढ़ रही है तो निकालिए हिंदी का probability. तो पढ़ इस बार इंग्लिश वाला रही है, मतलब ये गिवन है, तो हम लोग लिखेंगे probability हिंदी की निकालनी है जब वो इंग्लिश पढ़ चुकी हो, तो ये इसका क्या जाएगा H intersection E divided by probability of E. H intersection E zero point two है, एच का probability सॉरी ई का probability ज़ीरो पॉइंट फोर है, इसको सॉल्व करेंगे वन बाई टू आएगा, यही आंसर है, सॉल्व हो गया, बहुत ईजी था ये तो। अब एमसीक्यू क्वेश्चन आ गया है, बोला probability of obtaining an even prime number on die when a pair of dice is rolled is, कह रहा है क्या probability है कि इवन प्राइम नंबर आ जाए दोनों डाइस पर, एक ही इवन प्राइम नंबर होता है टू। ठीक है, जब भी हम लोग डाइस फेंकते हैं तो टोटल थर्टी सिक्स आउटकम होते हैं, एक ही केस में दोनों पे ही इवन प्राइम नंबर आएगा, वो है टू कॉमा टू, है ना। तो ऐसा एक ही आउटकम होगा ना, तो यहाँ पे वन आ जाएगा, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। एटीन्थ क्वेश्चन क्या है, two events A and B will be independent if, तो इसका आंसर ऑप्शन बी होगा। अभी मैं आपको रीज़न बता दे रहा हूँ कैसे, ठीक है, बहुत ध्यान से सुनिएगा। बोला है कि दोनों इवेंट्स जो हैं इंडिपेंडेंट हैं, ठीक, ए एंड बी क्या है, इंडिपेंडेंट है। तो मैंने आपको बताया था ए और बी इंडिपेंडेंट है, तो इसका मतलब ए डैश या कहें, हाँ ए डैश मतलब ए बार ही होता है, और बी बार दोनों इंडिपेंडेंट होंगे, ठीक है, मतलब दोनों को एक भी इंडिपेंडेंट हो सकता है, दोनों भी। ए और बी बार इंडिपेंडेंट है, इसका मतलब probability of A dash intersection B dash ये इक्वल होगा probability of A dash probability of B dash के, नहीं, ए डैश की probability मतलब one minus probability of A, B dash की probability मतलब one minus probability of B. तो आप देख रहे हैं कौन सा ऑप्शन मैच कर रहा है, बी वाला, सॉल्व हो गया। तो अठारह के अठारह क्वेश्चन सॉल्व मैंने करा दिए हैं आज के वीडियो में। अगर आपका कोई डाउट है तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल पर पूछ सकते हैं, ठीक है। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।